मुझे जुडाव रखना बेहत जरूरी है असली सच्चाई हमारी जड है अगर हम जड से जुराब नहीं रखते हैं तो कहीं न कहीं हम अपने हर एक पारंपरिक और अपने जडों को भूल जाते हैं नमस्कार मैं श्वेता और आप देख रहे हैं न्यूस फोनेशन ऐसा कहना है बिहार की पुर्वसियम राबडी देवी की आपको बता दें कि एक तरफ जहां बिहार में महागच्वंदन की सरकार अब नहीं है राज़त बिपक्ष में खड़ी है और बिपक्ष में खड़े होने के साथ ही राज़त इन दिनों सोशल मेडिया पर काफी जादा एक्टिव है बिहार सरकार के पुर्व मंत्री तेश्प्रताप यादब हो या फिर बिहार के पुर्वसियम राज़स सुप्रीमो लालुप पुशाद यादब हो आए दिन आपको हम तस्वीरे दिखाते रहते हैं कि किस तरीके से राज़द याने कि आरज़डी पुरा लालुप परिवार सोचल मीडिया पर एक्टिब है फिर वो राजनीती को लेकर हो या फिर तिवहार को लेकर हो या फिर किसी भी चीज को लेकर हो अब एक बार फिर से कुछ ऐसा ही देखने को मिला है जहां बिहार की पुर्व सियम राबडी देवी ने अपने ओफिशिल ट्वीटर अकाउंट से ट्वीट किया है ट्वीट में सबसे खास बात ये है कि राबडी देवी इस बार खेतों में काम करती हुई नजर आ रही है चलिए सबसे पहले हम आपको वो वीडियो दिखाए अब हमारे स्क्रीन पे वो मेडियो देख रहे हैं साथी साथ राबडी देवी ने कुछ लाइने भी लिखी है क्या उन्होंने लिखा है चलिए हम आपको वो भी दिखाते हैं जडो से जुड़ा भी जीवन की सच्चाई है और गहराई से बोध कराता है जडो से जुड़ना रहना बंधन नहीं असली जीवन है मुक्ती और युक्ती है जड़ से जुड़े पेड़ हमेशा पुष्पित छायदार और फलदार और गुलज़ार और जड़ से जुड़े इंसान जानकार जानदार शानदार दिलदार हकदार और वजनदार होते हैं अगर जड़ों से जुड़ाव इनसान हो, तो वो दिलदार होता है, वो उसकę जो सोच होती है, उसके जो विशार होती है, वो बहत अलग होती है. अक्सर लोग कहते हैं कि हम कितने भी ऊपर चले जाएं, लेकिन हमें अपने जड़ों से जुड़े रहना चाहिए. ऐसा है कुछ example देते हुए नजर आ रही है राबडी देवी भी राबडी देवी अपने ट्वीटर अकाउंट से ट्वीट शेयर करते हुए ये वीडियो शेयर कर रही है जिसमें वो जडो से जुडाब के बारे में बता रही है आप देख सकते हैं कि राबडी देवी मूली आरते हुए नजर आ रही है और जडो से जुडाब को लेकर लोगों के सामने अपनी बाते कह रही है कह रही है कि जडो से जुडाब रखना बेहत जरूरी है फिर वो पेड़ के लिए हो या फर इंसान के लिए हो आपको बता दे कि इन दिनों राजा सुप्रीम मुलाली और लोगों को कहीं न कहीं एक छोटा सा ग्यान देने का काम किया है फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही